अपने नोटबूक मुवी का नाम तो सुनाई होगा, यह मुवी भी उन्हों नहीं लिखी थी आज के हमारी मुवी भी वन आप दे बेस्ट रोमांटिक मुवी है, इसमें मिस्टरी है और इसका एंडिंग भी अनिस्पेक्टेड है पर फिर भी ending भी अच्छी है तो चलिए इस movie को explain करना start करते हैं इस movie में एक suspicious लड़की एक town में आती है एक store owner से उसका प्यार हो जाता है जिसकी wife मर चुकी है पर उस लड़की का past उससे catch up कर लेता है तो उसका past क्या था यही हम movie में देखेंगे तो चलिए इस movie को explain करना start करते है movie start होती है और हम देखते हैं कि एक लड़की भाग रही है यह हमारा main character है जिसका नाम है केटी केटी अपने neighbor से help मांगती है और इसके बाद directly bus stop पर आ जाती है केटी का पीछा police directive कर रहे है पर उनसे नजर चुपा कर वो यहां से भाग गई है केटी की बेस दूर तक जाने वाली है पर stop के लिए south port इस गाव में रुकती है जब केटी आसपास देखती है तो यह बहुती beautiful town है इस town के पैर में उपर जाती है वो decide करती है कि अब उसे यही रहना है वो police से चिपना जाती है इसके लिए भी town perfect है बीच के बाद है cafe इसके owner से वो बाते करती है यहां काम करने लग जाती है जो direct you केटी को ढूंड रहा था उसने bus stop के CCTV footage निकाले है इस footage से उसे पता चल जाता है केटी अटलांडा के bus में बैठी हुई थी अटलांडा इस तरह की city है जहां से आप अमेरिका के कोई भी town तक जा सकते हो इस direct you की frustration और भी बढ़ जाती है केटी को रहने के लिए जगा चाहिए तो वूर्स में एक चोटा सा घरो बाय कर लीती है रात में उसे violence के सपने आते है इसी वज़े से वो सो नहीं पाती आसपास जंगल ही है तो अलग-अलग animals के आवाज भी उसे आते है यह पुरा ना उसे है तो रात में वो नोटीस करती है कि उसके फ्लोर्स भी खराब है नेक्स उबा केटी शॉपिंग के लिए जाती है जिस शॉपर वो आती है वहाई क्यूट सी लड़की जिसका नाम है लेक्सी केटी लेक्सी से पुछती है कि क्या आपके पास कोई पेंट वेग रहा है लेक्सी पुछती है कि पेंट किस के लिए चाहिए केटी कहती है कि मैं फ्लोर पेंट करने वाले हूँ लेक्सी इस पर बहुत अस्ती है कहती है कि फ्लोर कोन पेंट करता है केटी उसे पुछती है कि तुम्हें क्या लगता है कौनसा कलर में चूज करना चाहिए लेक्सी कहती है कि सन का कलर तुम चूज कर लो येलो वो बहुत ही ब्राइट लगेगा केटी को भी ये आईड़ा बहुत अच्छा लगता है यहां फिर लेक्सी के फादर आते है जिसका नाम है एलेक्स यह हमारा और एक मेन करेक्टर है एलेक्स ने केटी को कल बस से उतर दो है देखा था एलेक्स को नहीं लगा था कि इसी टाउन में वो आई हुई है Alice Katie से पुछता है कि तुम यहां कैसे रुख गई हो जनरली लोग सिर्फ जरा हॉल्ट यहां लेते हैं Katie इस पर कुछ भी नहीं बोलती Katie को कलर चाहिए तो Alex उसे एक book देता है इस book में से वो अपना कलर चूज कर सकती है इस scene में हम देख सकते हैं अलेक्स जब Katie से बात कर रहा था थोड़ा सा वो नर्वस था Alice के साथ स्टोर में एक बुड़ा आद्मी जिसका नाम है Roger यह भी काम करता है Alice Katie से जिस तरह से बात कर रहा था इस पर Roger उसे चिडाता है नेक सेंग में हम देखते है Katie कैफे में काम करी थी तब ही पूलिस आ जाते है Katie को लगता है कि उसे पकड़ने के लिए वो आये है पर पूलिस का और कुछ काम था वो फिर रिलाक्स होती है Katie जब घर पर आती है तो आएक औरत है जो उसकी घर में देख रही है यह हमारा और एक कैरेक्ट है जिसका नाम है जो आपको मुवी में शायद लगेगा कि जो जादा इंपोर्टन कैरेक्टर नहीं है पर ये जो भी सब करती है जो भी कहती है इस पर आप ध्यान रखिएगा मुवी के लास में आपको सब कुछ समझ मैं आएगा Katie जो से बुछती है तुम यहां क्या कर रही हो जो उसे स्वारी कहती है कहती है कि मैं तुमारी नेबर ही हूँ मैं अकिली बढ़ जाती हूँ इसलिए मैं देख रही थी कि मेरा नेबर कौन है जो कहती है कि मैं जो पता है कि तुम यहां क्यों आई हो सीडी में जो भागदर होती है बहुत साई आवज आती है, इससे जरा दूर यहां बहुत ही शान्त लगता है यह इसलिए तुम यहां आई हो, केटी भी इसके लिए आगरी करती है जो उसे कहती है कि रोड के सामने में रहती हो अगर तुम्हें कुछ भी लगेगा तो मैं तुम्हें help कर सकती हो Next day Katie फिर से Alex के पास आती है उसने अब color choose कर लिया है Alex कहता है कि paint आने में जरब वक्त लगेगा तब तक तुम्हारा नाम और number मुझे दे सकती हो याने कि जब भी paint आ जाए तो मैं तुम्हें call कर दूँगा Katie उसे number नहीं देना चाहती तो कहती है कि Monday में आकर खुछ चेक कर लूगे जब Katie आसे जा रही थी तो Alex की डॉटर जिसका नाम है Lexi एक painting बना रही थी Lexi Katie को पसंद करती है तो वो painting को Katie को दे देती है घर जाते जाते Katie फिर से जो से मिलती है Katie के हाथ में Lexi ने दे जिए भी painting है तो जो इसके बारे पुछती है जो को एप painting बहुत ही पसंद आती है जो कहती है कि यह तो एक flying fish है जब ए टाउन में से चलते चलते जाते है तो जो कहती है कितना beautiful day है यह city भी बहुत ही beautiful है जो को हमेशा से पुरा world ढूमना था अब तो वो कुछ भी घुमी नहीं है केटी कहती है कि अभी तो तुमारी कुछ भी age नहीं है तुम अभी भी यह सब चीज़े कर सकती हो इसके बाद इनकी walk खतम होती है और अपने अपने रास्ते चले जाते है जब केटी और एलेक्स बात करे थे तो केटी के बॉस ने देख लिया था जब केटी और बॉस बात करती है तो बॉस केटी से कहती है कि एलेक्स की वाइफ थी जो थोड़े सालों पहले गुजर चुकी है उसके बाद Alice की हालत बहुत ही खराब हो चुकी थी बॉस ने Alice को इतने साल बाद केटी के साथ जब वो था तब खुर्ज देखा है इसलिए हो जाती है कि दोनों कपल बनने चाहिए इसलिए सब चीज़े को केटी को कहती है एक दो दिन में केटी पेंट लेने के लिए आती है एलेक्स उसे पेंट देता है पर यह बहुत ही हेवी है तो एलेक्स उसे पुछता है कि अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हें लिफ्ट दे सकता हो एलेक्स जादा इंट्रस्टेंड नहीं है तो इसके लिए मना कर देती है आगे चलती है पर उसके हाथ हाट होने लग जाती है वो पीछे मुड़ती है तो एलेक्स उसे ही देख रहा है एलेक्स फिर उसे लिफ्ट दे देता है एलेक्स पेंट घर में रखने के लिए आना जात तो उसे डूंटे डूंटे कोई आ चुका है वो बहुत ही डर गई थी पर सुबह उसे पता चला कि एलेक्स एक बाइसिकल उसे गिफ्ट करकर चला गया है एलेक्स उसके लिए केर करता है वामेशा पैदल गुमती है तो बाइसिकल से फास्टर गुम सकती है इसलिए वो ये जेस्टर करता है केटी इस पर गुसा हो जाती है और डाइकली एलेस के पास जाती है ये बाइसिकल रिटन करती है एलेस कहता है कि ये गिफ्ट था पर केटी कहती है कभी भी रात में इस तर को बताया है जो कहती है कि एक स्मॉल टाउन है या छोटे मोटे जेस्चर तो चलते रहते हैं अगर तुम्हें इस टाउन में रहना चाहती हो तो इन चीज़ों की तुम्हें आदत कर लेनी पड़ेगी यहां के लोग बहुत ही अच्छे और तुम्हें हेलफूल चीज़ें वो से नहीं करूंगा यह दोनों बात ही कर रहे थे तभी आलेक्स का बेटा जौच बोट पर खेल रहा था और वहां से गिर जाता है एलेक्स अपने बेटे को बचाता है पर उसकी बेटी लेक्सी बहुत ही डर गई थी तो केटी उसे सहारा देती है उसे शान्त करती है जब आल केटी की investigation कर रहा था उसने CCTV cameras में देखा है कि केटी ने अपने hair dye कर लिये है और वो shot भी है उसके पास केटी का जो photo था इसे वो photoshop करता है nationwide फिर सब police station में वो fax करवाता है इस fax में केटी का photoshop किया हुआ photo और केटी एक first degree murderer है यह लिखा है next scene में हम देखते है कि अपने daughter और अपने son को लेकर Alex आज बीच पर जाने वाला है केटी भी अपनी bicycle से town में घुम रही थी Alex और वो बात करने लग गए और Alex ने केटी को बीच पर invite किया केटी भी इसके लिए मान जाती है केटी और लेक्सी की बहुत जम थी है यह बीच पर जाकर shopping करते है जब Alex और उसका बेटा Josh यह अकेले होते है तो Josh कहता है क्या तुमें इससे कोई भी problem नहीं है केटी हमारे साथ है Josh अपनी मदर को बहुत ही मिज़ करता है तो उसके फादर किसी से भी बात ना करे ऐसा उसे लगता है बीच पर बहुत ही beautiful day इस पेंड करते है जो एक फिश पगड़ता है जिसकी फोटो एलेक्स लेना चाहता है पर एलेक्स फोटो ले इस से पहले इस फि वाइफ को याद रखना है Josh हमेशा एलेक्स को तंग करता रहता है केटी उसे कहती है कि एक phase है यह विन इकल जाएगा एलेक्स केटी से पुछता है कि तुम यहां क्यों आई हो केटी कहती कि मैं एक नई स्टार्ट करना चाहती थी इसलिए हमें यहां आई हो केटी पुछती है कि तुम यहां कैसे सेटल होगे एलेक्स केता है कि आप वैकेशन के लिए मैं और मेरी वाइफ मेरे अंकल के पास आते थे एक दिन इसी तरह से वैकेशन पर आये थे और पता चला कि मेरी वाइफ प्रेग्नेंट है हमें लगा कि सेटल होने के लिए बहुत ही ब्यूटिफ बहुत हसते है एलेक्स का बेटा और बेटी यह दोने सुन रहे है लेक्सी को अच्छा लगता है कि उसके फादर को कोई ना कोई तो मिल गया है नेक्सिन में हम देखते है कि डिटेक्टिव अब केटी ने जिस नेवर से हल्प ली थी उसको इन्वेसिगेट करता है पर यह उसे कुछ भी नहीं बता दिए फिर से हमें टाउन दिखाया जाता है हम देखते हैं कि रात में केटी घूम रही थी उसकी बहुत फिश पकड़ रही थी जो एक भाली से था इस पेर से फिश कैसे पकड़ने है यह उसे सिखाया जाता है केटी ने फर्स टाइम फिश करने के लिए आएगी पर वह बहुत ही नर्वस है स्टोर में काम करने वाला रोजर कहता है कि यार पूछ भी डालो एलेक्स नर्वस होकर पूछ डालता है केटी भी इसके लिए हां कहती है एक ब्यूटिफुल लेक और खैनलस में आब यह दोनों फिशिंग करने के लिए आ पर यह सही नहीं है तो मेरी लाइफ का एक ब्यूटिफुल पार्ट थी और अगर मैं उसे याद नहीं रखूंगा तो कौन रखेगा टाइम के साथ अब मैं जरा हील होने लगा हूँ मेरे बच्चों के मन में भी मेरी वाइफ की ब्यूटिफुल मेमेरी में रखना चाता बस एक एक दिन में गुजाता रहता हूँ आज पहले बार में तुम्हारे साथ जब हो तो सही से जी रहा हो इस तरह से मुझे लगता है केटी केटी है या आज क्या डे परफेक्ट है सडनली जोर से बारिश आने लग जाती है केटी और एलेकस भागते-बागते रेस्टोरन में आते है एलेकस अपने एक फरेंड को कौल लगाता है जो ने पिकप करने के लिए आने वाला है बहुत रात है पर फिर भी उसका फरेंड नहीं आया इस रेसटोरन में एक बहुत गाना लगता है इस गाने पर ये दोनों डांस करने लग जाते है और एक दूसरे के बहुत करीब आ जाते है अचानक से एलेस का फ्रेंड वहाता है और इन दोनों को डिस्टब कर देता है एलेस का फ्रेंड एक पुलीस है तो केटी उससे बहुत डरती है एलेक्स और उसका फ् उसके kids ने उसे बहुत miss किया है आदी रात में Alex अपनी wife के room में जाता है यहां हम देख सकते कि Alex की wife मरने से पहले बहुत सारे later जोज कहता है कि वहाहा जाना allowed नहीं है तुम ऐसा कोछी मत करो एलेस कहता है कि मैं भी तुम्हारी मॉम को बहुत मिस करता हूँ यह मेरे लिए भी बहुत हार्ड है प्लीज मुझे समझ लो नेक से मैं देते है कि डिटेक्ट्ट्व केटी के घर में सब चीज़े ढूंटा है यहाँ पर उसे हैंड़ाइटिंग दिखती है जो हैंड़ाइटिंग केटी के नहीं है उसके वो नेवर की है नेवर ने कहा था कि वो केटी को नहीं जानती थी पर अब उसे मालूम है कि वो केटी को जानती है केटी भी अपनी नेवर को कॉल करती है और केटी है कि वो एक अच्छे जगा पर पहुच गई है वो उसे help करने के लिए thankful है फिरसा में town दिखाय जाता है Katie और Alex अब एक official late पर जाते है रात में एक दूसरे के साथ intimate हो जाते है next day हम देखते हैं कि Alex police station पर आता है है पता है कि Alex का friend police में इसलिए अपने friend से बात करने के लिए आया था यहाँ पर police station में Katie का photo देखता है first degree murder के लिए वो wanted है यह देख पाता है Alex बहुत ही खुसा होता है और directly Katie को confront करने के लिए पोच्चता है Katie का नाम अलग है तो उसे नाम से उसे पुकारता है Katie कहती है कि मैं सब को समझा सकती हो पर Alice कहता है कि तुम्हें एक जूटी हो मैं तुम पर किस तरह से trust कर सकता हूँ तुम मेरी family से भी मिली तुम्हें शरव माने चाहिए थी यह कि मैं एक bad relationship में थी इसी वज़े से मैंने इस सब किया है Alice कुछ भी नहीं सुनता और वहाँ से निकल पड़ता है next round में हम देखते है कि डिरेक्ट्यों को उसके boss ने बुलवाया है केटी wanted है इस तरह से डिरेक्ट्योंने fax किया था पर boss उस पर नारास है boss कहता है केटी ने कुछ भी नहीं किया है तुमारी wife है इसलिए तुम कुछ भी करोगे यह सहीं नहीं है यहां में अब पता चला है केटी और डिरेक्टू हस्बंद वाइफ थे मूवी के वस में हमने देखा था केटी जकमी थी और भाग रहे थी यह उसके हस्बंड ने याने की डिरेक्ट्यों नहीं किया था Boss Direct 2 से बुछता है कि हमेशा तुम्हेरे हाथ में water bottle रहती है, इसमें क्या है यह तुम मुझे दिखाओ, Boss चेक करता है तो इसमें liquor है, Boss अब Direct 2 को suspend कर देता है, अब हमें flashback दिखा जाता है, जिसमें हम देखते केटी और उसका husband याने की Direct 2 यह दोनों lunch कर रहे थे, Direct 2 को हमेशा स जल्दी से भाग गए, Direct 2 केटी को कुछ भी हालत में ढूना चाहता था, इसलिए पूरे nationwide उसने वो wanted है, इस तरह का facts कर दिया, केटी अब बहुत रोती है, LSB अब उसे hit करने लग गया है, तो इस town में हो क्यों रुकेगी, इसलिए backpack करती है, यहापर उसकी friend जो भी आती है, जो कहती है, कि तुम अब फिर से क्यों भाग रही हो, इस तरह से तुम हमेशा के लिए भागती रही, तो कभी भी तुम stop नहीं होगी, केटी कहती है, कि तुम समझ नहीं सकती है, उस पर चिर जाती है, और जो कहती है, इसलिए तुम इस town में हो, जो को जरा hurtful message होता है, और वहाँ से चली जाती है, थोड़ी दर में Alice को भचता होता है, केटी क्या कह रहे थी, उसे सुन लेना चाहिए था, वो केटी के घर तक आता है, पर केटी वहाँ से निकल गई है, वो जल्दी से port तक आ जाता है, जहाँ पर केटी है, उसे रुकने के लिए कहता है, केटी केट सकती, मेरा हस्बर मुझे ढोन लेगा, एलेस कहता है, केटी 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 के वही पुलीस है, एलेस उसे हग करते है, और कहता है, कि मैं तुम से अब प्यार करने लग गया हूँ, कुछ भी हो जाए, हम इस चीज़ का मिल कर सामना करेंगे, केटी भी रुकने के लिए मान जात इसके बाद हम देखते, केटी और एलेस की रिलेशनशिप बहुत यह अच्छे से डेवलेप हो चुकी है, एलेस के बच्चे भी अब केटी को पसंद करने लग गया है, एलेस वरीड होता है, कि जॉश को केटी पसंद नहीं आती, तो जॉश उसे कहता है, कि तुम वरी मत कर अब मुझे केटी पसंद आने लग गई है, अपने फादर खुश रहे, यही उसे लगता है, फोर्थ आप जुली आता है, और पूरा टाउन सेलिबरेट कर रहा है, तब ही वहाँ डिडेक्टी पहुच जाता है, टाउन में आकर डिरेक्टी अलेस के शौक पर यह पहुचत जाती है, डिडेक्टी को लगा था कि यहाँ कुछ न कुछ तो कर बढ़ है, अलेस जब लेक्षी को लेने के लिए आता है, तो अलेस का वह बीचा करता है, बीच के पास आकर सब लोग मजे कर रहे हैं, डांस कर रहे हैं, वहाँ अलेक्टी और केटी भी है, इन दोनों को ड देख लेता है, रात में फायरवक्स जलाने के लिए, अलेस अपने फ्रेंज के साथ चला जाता है, अपने साथ जौश को भी लेकर जाता है, केटी और लेक्षी शौप पर ही रुखते हैं, केविन हमेशा से उन पर नजर रख रहा था, जब केटी और लेक्षी सोय हुए है तो केटी को सबना आता है, और सबने में जो उसे कह रही है, कि वो आ चुका है, जिससे तुम भाग रही थी, वो इस ताउन में है, इस सबने से डिस्टब होकर केटी उठती है, तो एक्चुल में केविन घर में है, केविन उसे कहता है, कि हम दोनों को बात करने चाहिए, मै के हाथ में गन भी है पर केटी उसे नहीं डरती है वहाँ से जला जाता है और केटी लेक्सी के पास आती है शौप के सब दर्वाज वगरा बन करती है और लेक्सी को उपर लेकर जाती है केटी को नीचे से आवाज आती है और केविन पूरे शौप को जला रहा है केटी जल्द पर यह गन केटी को मारने वाला था पर यह गन केटी चला देती है और डिटेक्टी उमर जाता है आख शान्त होती है पूरे हाउस में से एलेक्स टॉर निकालता है जिसमें उसकी वाइफ ने लिटरस लिखे थे यह सारे लिटरस अभी तक इंटाइक्ट है जोज की मदर का रूम जल जुका है तो बहुत रोता है एलेस कहता है कि जिस तरह से पहले रूम था उसी तरह से हम फिर से बिल्ट है जॉज कहता है कि मौम को मैं बहुत बहुत मिस करता हो अब नेकसल में हम देखते है कि जोई है कि तो बहूत सरे पिकचर्च लेना सारे नकर्तर रखना जब के लेक्स के साथ है तो एलेक्स के यह को एक लिटर देता है कि लेटर एलेक्स की वाइफ ने एलेक्स की नई वाइफ जो होगी उसके लिए लिखा था केटी लेटर पढ़ती है इस लेटर में लिखा होता है अगर तुम ये लेटर पढ़ रही हो तो एलेक्स तुमसे सबसे ज़्यादा प्यार करता है अगर वो नहीं करता तो कभी तुम्हें नहीं मिलता Alice की वाइफ ने और लिखा होता है कि वो खुश है कि Katie Alice को मिल चुकी है इस लेटर में वीश होती है कि शायद मैं तुमसे मिल पाती या किसी ना किसी वेश से शायद मैं तुमसे मिल भी रही होंगी केटी फिर इस लेटर के साथ एक फोटो देखती है यह जो फोटो है इसमें जो और जॉश है क्यानि कि Alice की वाइफ जो ही है मुवे में हमें जो दिखी थी यह जो की स्पिरिट थी Alice की वाइफ मरने के बाद भी इसी टाउन में थी क्योंकि वा देख सके कि उसकी फैमिली किस तरह से है वा अच्छे तरह से रह सके इसलिए हमेशा उन पर वा नज़र रखती थी एलेक्स और केटी की रिलेशनशिप आगे बढ़ाने के लिए भी जो का ही हाथ था मुवे के लास्ट में हमने देखा है कि जो अब इस टाउन से चली जाती है यानि कि जो की स्पिरिट अब खुश है कि एलेश को केटी मिल चुकी है इस लेटर में जो ने और भी लिका है वो लिखती है कि तुम्हें उनका खैल रखना है उन्हें असाना है जो वो रो रह होगे तो उन्हें सहारा देना है क्या सही है क्या गलत यह अब तुम ही उन्हें सिखा सकती हो I hope Alice को फिर से मैंसुस हो कि प्यार किस तरह से होता है Josh मेरे साथ fishing करता था तो तुमारे साथ भी कर सकता है वो खुश है कि Lexi के wedding day पर Katie भी उसके साथ होगी वो wishful है कि Katie उनके family अब complete करेगी इसी एक beautiful note पर एक movie end हो जाती है अगर आपको एक वीडियो चलागा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा बहुत सारी movies लेकर आता रहता हो तो प्लीज इस चैनल को subscribe कर दीजे और बेंड़ो के शनाइकों दबने मत भूलिया फिर से मिलेंगे और एक ने मुई के साथ तब तक लिए thank you और आप उन्हें आपका ख्याल रखिया